नमस्कार, मैं अंजू जैन आज संस्कृत के आठवीं क्लास का दसवां पाठ आपके लिए लेकर आई हूँ, नीति नवनीतम। इसका मैं पहला श्लोक आपके सामने पढ़ रही हूँ। अभिवादनशीलस्य नित्यं वृद्धोपसेविने चत्वारि तस्य वर्धन्ते आयुर्विद्या यशोबलम। अभिवादनशीलस्य का अर्थ है प्रणाम करने के स्वभाव वाले। नित्यम का अर्थ है प्रतिदिनम, वृद्धोपसेविने यानी बड़ों की सेवा करने वाले। चत्वारि अर्थात चार, तस्य यानी उसके, वर्धन्ते यानी बढ़ते हैं, आयु यानी उम्र, विद्या यानी विद्या, यश है अर्थात प्रसिद्धि या यश, बलम यानी बल। इसका हिंदी अर्थ है कि प्रणाम करने वाले का जो बड़ों की सेवा करते हैं उनके चार गुण बढ़ जाते हैं, आयु, विद्या, यश और बल। इसके बाद मैं द्वितीय श्लोक पर आती हूँ। यह मात पितरौ क्लेशं सहेते संभवे नृणाम न तस्य निष्कृतिः शक्या कर्तुं वर्षे शतेरपि। यह का अर्थ है जो मात पितरौ अर्थात माता और पिता, क्लेशम यानी कष्ट को, सहेते अर्थात सहन करते हैं, संभवे यानी पालन पोषण में, नृणाम यानी मनुष्य के, न अर्थात नहीं, तस्य यानी उसकी, निष्कृति ही यानी निस्तार, शक्या अर्थात होना और या सकना, कर्तुम यानी करता है, वर्ष शतेर अपि अर्थात सौ वर्षों तक भी। जो व्यक्ति अपने माता पिता की उत्पत्ति में जिस कष्ट को सहन करते हैं वो सौ वर्षों तक भी उन माता पिता का ऋण नहीं चुका सकता है। अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि माता पिता अपने पुत्र या पुत्री के जन्म में जो कष्ट सहन करते हैं वो पुत्र या पुत्री सौ वर्षों तक भी उस ऋण को चुकाने में सक्षम नहीं हो सकते हैं। इसका मैं तीसरे श्लोक पर आती हूँ। तर्यो नित्यं प्रियं कुर्यात् आचार्य आचार्यं च सर्वदा तेष्येव त्रिषु तुष्टेषु तपः सर्वे समाप्यते।
तयो अर्थात माता और पिता, यानी उन दोनों के लिए तयो का प्रयोग हुआ है, माता और पिता दोनों के लिए। नित्यम यानी प्रतिदिनम, प्रियम यानी प्रिय, कुर्यादाचारस्य अर्थात आचार, आचार्य का करना चाहिए, च यानी और, सर्वदा यानी सदैव और या हमेशा, तेष्यव यानी उन ती, तीनों के ही, तीषु यानी तीनों के, तुष्टेषु यानी संतुष्ट होने पर, तप यानी तप, सर्वे यानी सभी, समाप्यते यानी संपन्न हो जाते हैं या समाप्त हो जाते हैं। उन दोनों यानी माता और पिता और आचार्य अर्थात गुरुजन का प्रतिदिन सभी को सदैव प्रणाम करना चाहिए, क्योंकि इन तीनों को संतुष्ट करने से मनुष्य के सभी तप संपन्न हो जाते हैं। इसके बाद मैं अगले श्लोक पर आती हूँ। सर्वे परवशम दुःख सर्व आत्मने वशम सुखम एतद्विता आत्मसमयेन लक्षणम सुख दुखियो। सर्वे या अर्थात सर्वत्र या सभी जगह, परवशम यानी दूसरे के वश में अर्थात परतंत्र, दुखम यानी दुख, सर्व आत्मवशम अर्थात स्वयं के वश में, एतत् विद्या समासेन अर्थात यही संक्षेप में जानना चाहिए, लक्षणम अर्थात लक्षण, सुख दुखियो यानी सुख और दुख। कहने का तात्पर्य है कि परतंत्र होने से सभी व्यक्तियों को दुख की प्राप्ति होती है, अर्थात जो व्यक्ति दूसरों के वश में रहता है वह हमेशा दुखी रहता है, और जो व्यक्ति स्वाधीन अर्थात स्वतंत्र रहता है, स्वयं के निर्णय लेता है, वह व्यक्ति हमेशा ही सुखी रहता है। इसके बाद हम लोग इस पाठ के पांचवें श्लोक पर आते हैं। यत् कर्म कुर्वतो अस्य स्यात् पारितोषो अनंतर आत्मनः तत् प्रयत्नेन कुर्वीत विपरीतम तु वर्जयेत। यत् अर्थात जिस, कर्म यानी कर्म या कार्य को, कुर्वेत यानी करते हुए, अस्य यानी इस या यह, अंतर आत्मन यानी अंतर आत्मा की या हृदय की, परितोषा यानी आनंद या संतोष, स्यात यानी प्राप्त होता है, तत् यानी उस, कर्म यानी कर्म को, प्रत्नेन यानी प्रयत्नपूर्वक, कुर्वीत अर्थात करना चाहिए, विपरीतम अर्थात विपरीत को, तु अर्थात तौ या तो, वर्जते यानी छोड़ देना चाहिए। अर्थात कहने का तात्पर्य है, जिस काम को करते हुए अंतरात्मा को संतोष होता है उसे प्रयत्नपूर्वक करना चाहिए, और जिस कार्य को करने में मनुष्य को संतुष्टि नहीं प्राप्त होती है या उसे अच्छा नहीं लगता है, उस कार्य को कभी भी नहीं करना चाहिए। इसके बाद मैं इसके अंतिम श्लोक पर आती हूँ, जो छठा श्लोक है। दृष्टिपूतम न्यास्ते पादम वस्त्रपूतम जलम पिबेत सत्यम पूतम वदेद्वाचम मनः पूतम समाचरेत। अर्थात दृष्टि का अर्थ है नज़र या दृष्टि से, पूतम यानी पवित्र, पादम यानी कदमों को, न्यासेद यानी रखना चाहिए, वस्त्र पूतम यानी वस्त्र से पवित्र, जलम यानी पानी या जल, पिबेत का अर्थ है पीना चाहिए, सत्य पूतम यानी सत्य से पवित्र, वचनम यानी वचनों को, वदेत अर्थात बोलना चाहिए, मनः यानी मन से, पूतम यानी पवित्र, समाचरित अर्थात व्यवहार करना चाहिए। दृष्टि से पवित्र कदमों को रखना चाहिए, कपड़े से पवित्र करके अर्थात छान कर पानी को पीना चाहिए, सत्य से पवित्र वचनों को बोलना चाहिए और पवित्र मन से व्यवहार करना चाहिए। इस तरह से इस पाठ के हमारे ये सभी श्लोक संपूर्ण हो चुके हैं और ये हमारा पाठ कंप्लीट हो गया है। इसके बाद मैं इस पाठ के बाद में नया पाठ हम लोग पढ़ेंगे और मैं अगले वीडियो में आपके लिए नया पाठ लेके आऊँगी। धन्यवाद।